हेलो दोस्तों, ये वीडियो मैं RRB JE 2024 का NOTIFICATION टाइमलाइन जारी होने के बाद बना रहा हूँ बच्चों। तो आज अगर आपको RRB JE 2024 की समस्त जानकारी चाहिए बिफोर NOTIFICATION, अगर आप प्री तैयारी करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए राइट है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को कमिटमेंट करना चाहता हूँ, इंश्योर करना चाहता हूँ कि यदि आप रहेंगे तो बहुत ही शानदार इंफॉर्मेशन मिलेगी, जिसमें आप लोगों को job profile, salary, promotions, age limit, syllabus, exam pattern, vacancies और प्रीवियस ईयर के Cut Off के बारे में बात करना है। और मैं आपको बताऊंगा, अगर आप इस वीडियो के नीचे कमेंट में जितने भी टॉप 5 बच्चों के कमेंट अच्छे अच्छे होंगे ना, उन वीडियो, उन बच्चों को मैं आपको एक ऐसा आरआरबी का कैप्सूल देना चाहता हूं, आरआरबी एग्जामिनेशंस का कैप्सूल देना चाहता हूं, जो आपके प्रिपरेशंस में रामबाण साबित होगा। उसके लिए आप लोगों को गूगल फॉर्म जरूर भरना, सो that कि आप लोगों को गूगल फॉर्म के माध्यम से अगर आपके कमेंट रहेंगे तो गूगल फॉर्म में आपके नाम भी रहेंगे, तो आपको मेल आईडी पे ऑटोमेटिक वो कैप्सूल पहुंच जाएगा। तो गाइज मैं आपको अगेन बताऊं, चैनल को सब्सक्राइब करके फटाफट वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कर देना और गूगल फॉर्म को भर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और गाइज बहुत सारे इन्फॉर्मेशन होगा तो थोड़ा सा बड़ा वीडियो होगा, तो आप लोग सपोर्ट करिएगा, देखिएगा। एंड आपको अगर इस वीडियो में कोई डाउट होगा ना तो इसी वीडियो के नीचे कमेंट में भी पूछना, मैं आप लोगों के हेल्प के लिए हूँ। क्योंकि देखो अभी तक हमारे मन में असमंजस था कि NOTIFICATION आएगा कि नहीं आएगा, रेलवे कुछ जुमला कर रहा है। तो यार हमारे पास सब कुछ अब ऑफिशियल इनपुट है। ये देखिएगा आप लोगों को टेक्नीशियन का नंबर ऑफ वैकेंसी करीब, आरआरबी एएलपी की नंबर ऑफ वैकेंसी आपको भी पता है, पब्लिक डोमेन में सब कुछ पता है, है ना। ये अच्छा, ये तो हमारा फेक वाला है, ये तो हमारा फेक वाला है। चलो शुरू करते हैं आप लोगों के लिए। ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि देखो, अगर मैं आपको बात करूं कि ये रेलवे ने कल एग्जाम कैलेंडर रिलीज किया है, एग्जामिनेशन कैलेंडर रिलीज किया, जिसमें जूनियर इंजीनियर की भी बात हुई है कि जुलाई से सितंबर के बीच में JE पोस्ट की हमारी वैकेंसी आएगी, तो NOTIFICATION रिलीज करेंगे। तो बच्चों अब ये तो हमारा यहाँ पे इंश्योर हो गया कि NOTIFICATION आएगा, किस मंथ में आएगा आपको भी पता चल गया। अब ये सवाल है कि RRB JE का अगर मैं आपको बात करूंगा, Selection Process में देखो सीबीटी 1 होता है, CBT 2, documents verification and medical examination होता है। और फिर उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं बात करूं असिस्टेंट लोको पायलट की हमारी इतनी वैकेंसी आई है, राइट। अब टेक्नीशियन की हमारी इतनी वैकेंसी आई है। तो सबसे बड़ा सवाल आप लोगों के मन में होगा, सर RRB JE कितना आएगा। देखो जैसा कि आरआरबी ने बच्चों बोला कि एनुअल प्रोसेस करेंगे, तो वो नंबर ऑफ वैकेंसी अभी तो नहीं, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि 3000 से कम आएगी, क्योंकि जितना हम लोगों का एक्सपेक्टेशन था तेरह चौदह हज़ार उतना नहीं आएगा, क्योंकि आरआरबी आप लोगों के प्रोटेस्ट को, हम लोगों के प्रयास को दमन कर रहा है और हर संभव मदद, बस ये है कि प्रोटेस्ट और प्रयास से आरआरबी इतना सुपर एक्टिव हो गया कि दिन रात एक नोटिस पे नोटिस निकाल रहा है कि हम सब लोग एनुअल प्रोसेस को करना चाहते हैं। अब देखते हैं, let see, wait and watch. But ये है कि वैकेंसी तो आएगी, हमें अपने प्रयास को डबल करना पड़ेगा, इतना याद रखिएगा। फिर देखो एप्लीकेशंस की फीस जैसे 2024 में आ, आपको 500 रुपया जनरल का और ये आपको ये और इतना मिलेगा। मतलब ये है कि अनरिजर्व कैटेगरी को 500 रुपया, एससी और एसटी को 250 रुपया देना पड़ेगा। बाकी अगर मैं बात करूं रिक्रूटमेंट के Selection Process, आपको भी मैंने आपको बताया। सीबीटी वन हमारा जो होगा पूरे प्रोसेस में हमारा वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग रहेगी। The duration of CBT one हमारा 90 मिनट्स का रहेगा, सीबीटी टू हमारा 120 मिनट का रहेगा। हाईलाइट मतलब डेढ़ घंटे का सीबीटी वन, दो घंटे का सीबीटी टू। अब सीबीटी वन में 100 क्वेश्चंस रहेंगे, सीबीटी टू में हमारा 150 क्वेश्चन रहेंगे। आइए समझते हैं और सारे क्वेश्चन, सबसे बड़ी बात मल्टीपल चॉइस। ये मैं बता रहा हूं बेस्ड ऑन द 2000 प्रीवियस ईयर हमारा वैकेंसी। अब देखो 2024 में क्या होगा, एक बार सेंट्रलाइज NOTIFICATION आने दो, तब तक मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा प्रीवियस ईयर के बेसिस पे हम अपनी प्रिपरेशंस को शुरू कर सकते हैं। मोर एंड लेस अगर देखा जाए, जिस तरह से एएलपी में बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं देखने को मिला, इसमें भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब देखो यहाँ पे सबसे ज़्यादा एक, जब मैंने कल वीडियो किया तो बहुत सारे बच्चों ने पूछा कि सर क्या होता है सिलेक्शन का प्रोसेस। देखो आरआरबी में सीबीटी वन जो होता है जस्ट फॉर स्क्रीनिंग नेचर होता है, और सीबीटी वन में 100 क्वेश्चंस होते हैं, 90 मिनट का होता है, वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग होती है। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी बात कि जो मेरिट बनता है ना वो सीबीटी टू के बेसिस पे बनता है। नॉर्मलाइजेशन मल्टीपल शिफ्ट में जब पेपर होते हैं तो दोनों में होता है, सीबीटी वन में भी होता है, सीबीटी टू में भी होता है, लेकिन जो सिलेक्शन होता है सीबीटी टू के मेरिट पे होता है। अब सीबीटी वन में जो हमारा सब्जेक्ट के डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं, mathematics, general awareness, general science, general intelligence, ये आपके मार्क्स होते हैं, ये आपके मिनट्स होते हैं और इतने इतने क्वेश्चंस भी होते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि सिलेबस अगर आप बात करोगे तो मैथमेटिक्स का सिलेबस आपका ये है पूरा, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग का, जनरल अवेयरनेस का, जनरल साइंस का। ये आप लोगों को जो इसमें पूछा जा रहा है वो आपको यहाँ पे जो जो सब्जेक्ट पूछा जाएगा वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया कि ये देखो आपको सिलेबस है, राइट। तो अब ज्यादातर से ये चीजें हमारा करंट से रिलेटेड होती है, तो आप लोग उसी के अकॉर्डिंग प्रिपेयर करिएगा। फिर सीबीटी टू जो होगा मैंने आपको दो बार बता दिया, यही आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन डिसाइड करेगा। एक बच्चों के मन में सवाल होगा, सर क्या इसमें मिनिमम जो परसेंटेज NOTIFICATION में दिया होता है उतना नंबर देते आएंगे तो क्या हमारा सीबीटी वन निकल जाएगा? नहीं जी, देखो वो तो भाई गवर्नमेंट कहता है कि सीट हमारी हमारी खाली रह जाएगी, लेकिन उससे कम नंबर रहेंगे तो हम आपको नहीं देंगे। एक फाइनल सीबीटी वन की Cut Off बनती है, क्योंकि पता है इतनी कम वैकेंसी है, इतने ज़्यादा एप्लीकेंट्स हैं, तो ऑटोमेटिक लोगों के मार्क्स बहुत ज़्यादा आएंगे, तो गवर्नमेंट को Cut Off बनाना पड़ता है सीबीटी वन का भी। अब एक चीज़ हमेशा याद रखना, फिर उसके बाद सीबीटी टू का ये है, सीबीटी टू।
मैं आप लोगों को देखिएगा general awareness, physics, chemistry, basic computer applications, basic of environmental pollution and control, general technical abilities, ये हमारा सीबीटी टू का सिलेबस है। अब देखो इसको कैसे डिवीजन किया गया। पंद्रह क्वेश्चन हमारा स्टेज टू में जनरल अवेयरनेस से, फिजिक्स केमिस्ट्री से, बेसिक कंप्यूटर एंड एप्लीकेशन से, टेक्निकल एबिलिटी से, एनवायरमेंट पॉल्यूशन एंड कंट्रोल से। ये आपको हमें थोड़ा सा डाउट है कि इस बार हो सकता है कि वो जनरल अवेयरनेस को कम कर दें 2024 में। वहां यहां पे आप लोगों का इसमें हमारा थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूशंस बढ़ा दें, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री का डिस्ट्रीब्यूशंस बढ़ा दें, जैसा कि उन्होंने एएलपी में किया है। तो मुझे जो मैं आप लोगों को बोलता हूं ना, वो बड़ा कॉन्फिडेंस के साथ बोलता हूं और बहुत सारे रिसर्च के साथ बोलता हूं। तो माइट भी आपको सीबीटी टू में ये देखने को मिल सकता है। बाकी अभी आप इसी के अकॉर्डिंग तैयारी करिए, फिलहाल यही हमारा मेरिट डिसाइड करेगा। मैं आपको बताऊं, अब आप लोगों के मन में सवाल होगा आउट ऑफ 150 हमें कितना लाना पड़ेगा, सबसे बड़ी बात कितना लाना पड़ेगा। तो देखो जिस तरह से वैकेंसी हमारी कम है, मुझे लग रहा है कि 60% से 65% तक और मैक्स टू मैक्स 70% तक आपको जाना पड़ेगा। मैं आपको इन ये स्पष्ट शब्दों में बता रहा हूं। फिर उसके बाद अगर आप लोगों को लगता है कि कौन-कौन सी ब्रांचेस हमारे एलिजिबल हैं, तो देखो मैकेनिकल से रिलेटेड ये सारी ब्रांचेस हमारे मैकेनिकल इंजीनियरिंग और अलाइड में आएंगे। तो इन सभी ब्रांचेस से अगर आपने बीटेक एंड डिप्लोमा कर रखा है तो 100% एलिजिबल हो Rrb je के लिए। अब उसके बाद अगर आपका इलेक्ट्रिकल है या आपको electrical combination of any sub stream of the basic stream of electrical engineering, electrical and allied से आएगा। फिर ये इलेक्ट्रॉनिक्स की, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड अलाइड इंजीनियरिंग में ये सारे ब्रांचेस आएंगे। तो बहुत सारे लोगों के मन में होगा कि यार आईटी वाले बच्चे एलिजिबल हैं कि नहीं, कंप्यूटर साइंस के एलिजिबल हैं कि नहीं, तो सारे ही स्टूडेंट्स आरआरबी में एलिजिबल होते हैं अगर उनकी वैकेंसी आती है तो। सिविल इंजीनियरिंग भी इसमें एलिजिबल है, याद रखिएगा। और प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी भी आपका प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में आएगा। अब shortlisting of the candidate of second stage examination and DBM implemented. Shortlisting of the candidate for the DB shall be based on the normalization marks obtained by them CBT2. Normalization scheme जो हमारा CBT टू का रहेगा वो CBT वन के जैसा ही रहेगा, बट शॉर्टलिस्टिंग मैंने आपको बता दिया। अब आप लोगों के मन में सवाल होगा कि पे बैंड हमारा कितना होता है, तो 35,400 का पे बैंड होता है। और मैं आपको बता दूं ग्रेड हमारा बयालीस सौ होता है। लेकिन मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था Salary करीब सेवन्थ पे कमीशन के बाद करीब सत्तर हज़ार तक पहुंच जाती है। तो ठीक ठाक यहाँ पे Rrb je में आपको Salary मिलने वाली है। तो ये सारी चीज़ें। फिर उसके बाद अब मैं आपको बात करूंगा यार कि Cut Off वगैरह। देखो Cut Off यहाँ पे बताना इस उद्देश्य से नहीं है बच्चों, मैंने आपको सिलेबस भी बता दिया, मैंने आपको Salary भी बता दिया, मैंने आपको सारी चीज़ बता दिया।
अब ये कट ऑफ क्यों बता रहा हूँ, कट ऑफ से आइडिया मैंने आपको बताया ना कि कट ऑफ से हमारा आइडिया लगता है कि यार हमारा कट ऑफ कितना जा रहा है। देखो कट ऑफ तो नंबर ऑफ वैकेंसी अलग अलग जोन पे डिपेंड करेगा, पेपर के लेवल पे डिपेंड करेगा, लेकिन आप यहाँ पे एज ए कंपैरिजन कर सकते हैं कि प्रीवियस ईयर में नंबर ऑफ ये हमारा कट ऑफ आपका गया था सीबीटी वन का, राइट। ये आपको देखिएगा तो जहां पे ये देखा गया है कि नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स ज्यादा थे, नंबर ऑफ वैकेंसी ज्यादा थी और पार्टिसिपेंट्स भी ज्यादा थे, तो कट ऑफ वहां पे ज्यादा गया था। तो मेक श्योर that कि मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा ऑलवेज कि आप ये फोकस मत करिए कि जहां पे वैकेंसी ज्यादा वहीं पे फॉर्म भरना है। यार कभी-कभी मैंने 2018 में देखा था जहां पे वैकेंसी कम थी लेकिन नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स भी कम थे, तो कट ऑफ वहां पे और ज्यादा कम गया था। तो उसी के हिसाब से मेंटली प्रिपेयर रहिएगा, ठीक है। ये आपको अब ये सवाल है कि मैंने इस वीडियो में जो जो आपको कमिटमेंट किया था भाई, क्या क्या जो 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 कमिटमेंट किया था सब बता दिया आपको। अब आप लोगों के मन में सवाल होगा सर क्या, अब यहाँ पे एक चीज समझिएगा, समझिएगा बच्चों, ये सारा चीज समझिएगा कि प्रमोशन वाला ठीक है, बहुत स्टाइल लाइफ स्टाइल आपको भी पता है रेलवे में कौन नहीं जॉब करना चाहता, इतनी सुख सुविधाओं से भरा हुआ है कि आपको ज़िंदगी में कभी अभाव नहीं होगा। लेकिन अब इस वीडियो में मैं बात करूंगा बच्चों, क्या आपको प्रिपरेशंस करनी चाहिए। तो मैं इंश्योर करता हूं कि अब नहीं करोगे तो कब करोगे यार। देखो आप एज ए एस्पिरेंट्स बात करोगे तो आपको करना ही चाहिए यार, और कराने के लिए हम आपके साथ हैं हमेशा, आपको हर चीज़ आपको फर्स्ट देते हैं, तो हम प्रिपरेशंस भी आपको बेहतरीन कराएंगे। आपका दोस्त, आपका भाई आर के मिश्रा हमेशा आप लोगों के दुख सुख में साथ है। बच्चों अगर आपको प्रिपरेशंस करना है तो सबसे पहले मैं एक पावर कैप्सूल आप लोगों को दे रहा हूं, तो वीडियो के नीचे कमेंट जरूर टॉप टॉप करना, जिससे और कमेंट करने के बाद गूगल फॉर्म जरूर भर लेना, ताकि आरआरबी का एक पावर कैप्सूल आप लोगों को दे सकूं। वो आप लोगों के पास होना चाहिए प्रिपरेशन जर्नी में, एटलीस्ट होना चाहिए। आप अपने टेबल पे उसको चिपका देना। उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है। हम उन्हीं बच्चों को देंगे जो चैनल को सब्सक्राइब किए रहेंगे, कमेंट किए होंगे, सबसे अच्छा कमेंट जिनका लगेगा, साथ में आप लोगों को यहाँ पे गूगल फॉर्म भर देंगे। अब एक सवाल होगा क्या आपको प्रिपरेशंस करना चाहिए, तो बिल्कुल यार आप ही लोगों की प्रिपरेशंस के लिए हम लोग यहाँ पे आरआरबी का एएलपी के लिए पायलट बैच लाए हैं और आरआरबी के लिए आरंभ बैच है। और अड्डा के ऐप पे जाओ, ये वीडियो के नीचे जस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए आपको जैसे एक सिंपल प्रोसीजर बता, अड्डा 24/7 विजिट करो और यहाँ पे आप इस तरह से आल कोर्सेज में गए और आल कोर्सेज में अपना सेलेक्ट कर लो AE JE में, बस यहाँ पे आरआरबी टिक कर देना। आपके आरआरबी के पायलट बैच भी मिल जाएगा यहाँ पे नौ सौ निन्यानवे रुपये का है, और आरंभ बैच भी मिल जाएगा जो कि नौ फरवरी आठ फरवरी से शुरू हो रहा है। बहुत ही कंप्रहेंसिव बैच है, पूरा C B T one, C B T two सारा कवर किया जाएगा, लाइव होगा, रिकॉर्डेड होगा, टेस्ट सीरीज होगा, ई बुक होगा, सारी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड है और हर एक लेक्चर के नोट्स मिलेंगे और हर चीज़ आप लोगों को टू वे होगा, आपसे आपकी एक एक डाउट को लिया जाएगा गाइस। ज्वाइन करते समय अगर आपको रेफरल कोड की जरूरत पड़ेगी किसी भी बैच को, तो ज्वाइन करते समय आप इस कोड को यूज़ कर देना जरूर। ये कोड है कूपन कोड आरआरबी का बैच जो देख सकते हैं बेटा, वाई टू जीरो वन कोड, ठीक है। तो ये सत्ताईस सौ रुपये का बैच पड़ रहा है, लेकिन ऐप से करोगे छब्बीस सौ रुपये के आसपास पड़ेगा, ठीक है। चलो तो बाबा टेक केयर, अपना ख्याल रखना और ज्वाइन करते समय कूपन कोड याद रख लेना एक बार, ये वाला यार वाई दो सौ एक फॉर मैक्सिमम डिस्काउंट। एंड उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोगों की जर्नी में काफ़ी हेल्प करेगा। नोटिफिकेशन के बाद बहुत सारे लोगों की एक क्वेरी आ रही थी, सर एक डिटेल वीडियो बनाइए RRB JE 2024 में, तो लेकिन बनाने में काफ़ी समय लगा ये वीडियो, करीब कंटेंट तैयार करने में ही गाइज एक घंटे डेढ़ घंटे से लगातार मैं आ रहा था। फिर पंद्रह मिनट आपको बनाया, डाटा कलेक्ट किया बहुत जगहों से और कट ऑफ को कंपाइल किया। तो होप आप हमारे साथ बने रहोगे। पूरा वीडियो आपने देखा होगा, जरूर देखा करो यार, हर एक सेकेंड जब हम आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर सकते हैं तो आप क्या अपनी ज़िंदगी का दस से पंद्रह मिनट नहीं दे सकते हैं। ये देखो निस्वार्थ भाव से आप लोगों के लिए सेवा ही तो कर रहे हैं यार। कोर्सेज तो अलग चीज़ है यार, जिनको पढ़ना होगा, जिनको सिलेक्शन लेना होगा वो कोर्सेज में आएंगे। बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी कोर्स कर रहे होंगे, बहुत सारे बच्चे तैयारी हो चुकी होगी, तो just visit for information only, so that कि हो सकता है कि बहुत सारे बच्चों का इन्फॉर्मेशन से ही भला होता हो, क्योंकि देखो इन्फॉर्मेशन रहेगा तभी तो प्रिपरेशन करेंगे। क्योंकि किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए तीन चीज़ों का होना बहुत जरूरी है, hashtag concept, hashtag practice, hashtag revision. तो अगर तीनों चीज़ों के लिए आइदर आपको यूट्यूब पे सर्च कर करके पढ़ाई करो या किसी कोचिंग में, और कोचिंग हमेशा अफोर्डेबल और आपके बजट को होना चाहिए। मुझे पता है बहुत सारे गरीब बच्चे ऐसे होते हैं जो ऑफलाइन कोर्सेज को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं यार। मतलब ये समझ जाओ कि इतना सारा, मतलब कि चार से पाँच हज़ार रुपये महीने का खर्च, दस से बारह हज़ार रुपये की फीस, मानता हूँ बहुत सारी कोचिंग तीस हज़ार पैंतीस हज़ार, लेकिन अभी भी ऑफलाइन कोचिंग दस से बारह हज़ार दे रहे हैं। यहाँ पे तो यार RRB JE की कंप्लीट प्रिपरेशन हम लोग करा दे रहे हैं पच्चीस सौ में, एएलपी का कंप्लीट प्रिपरेशन आपको हज़ार रुपये में, क्या ही बचेगा यार, हमें कुछ नहीं बचता है, बस हमारे सिस्टम का कास्ट होता है और कुछ भी हमारे जेब में नहीं जाता है। ये सिर्फ आप लोगों का प्यार और सपोर्ट, ताकि हम आपको बेहतर एजुकेशन और गांव शहर के हर एक गरीब बच्चे तक पहुंचा सकें, घर बैठे उनके मम्मी पापा के सपने को पूरा कराने के लिए आपका हेल्प कर रहे हैं। इसी के साथ अलविदा। और जो मैंने स्टार्टिंग में कहा, जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके प्यारा प्यारा कमेंट करिएगा। टॉप फाइव कमेंट वालों को एक बहुत जबरदस्त कैप्सूल दूंगा, उस गूगल फॉर्म को जरूर भर देना बेटा। Thank you.